क्या आपको भी खर्राटे आते हैं? और खर्राटे लेने से आपका जो पास वाला होता है, आपके पास जो इंसान सो रहे होते हैं उनको ज़्यादा परेशानी होती है। क्या ये सिचुएशन है कि लोग सुबह उठकर आपको भी कहते हैं कि यार खर्राटे कम लिया करो, जब हम सोते हैं हमें बहुत परेशानी होती है। इसके साथ ही खर्राटे लेना कोई अच्छी बात नहीं, खर्राटे लेने से कोई आपकी हेल्थ अच्छी नहीं हो रही है, बल्कि आपकी हेल्थ और बिगड़ती जा रही है। और एक ऐसा ट्रिक जिससे आप अपनी खर्राटों की समस्या को इमीडिएट कम कर सकते हो, मतलब बहुत आपको हेल्प मिलने वाली आपके खर्राटे कम होने में। इसके साथ ही आपकी हेल्थ अच्छी होती जाएगी। देखो, वैसे मैं कहूँ कि नॉर्मल तरीके से आप कोई दवाई खा रहे हो या आपने खाना अच्छा कर लिया जिससे आपके खर्राटे कम हो जाएंगे, तो वो इफेक्ट कितने दिन में मिलेगा, मतलब छः महीने में या साल में आपको देखने को मिलेगा। लेकिन ये जो मैं आपको बताने वाली हूँ ट्रिक, और स्पेशल एक सेलो टेप के साथ, इस ट्रिक से आपके खर्राटे इमीडिएट कम होने शुरू हो जाएंगे। विद इन अ मंथ आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। आपके जो हेल्थ बेनिफिट है उसको लेकर भी दूसरे लोग भी आपको कहेंगे कि अब तो हम आराम से सो रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। हेलो फ्रेंड्स, मैं suman Chauhan, certified dietitian nutritionist, आपकी फिटनेस ट्रेनर। मेरे चैनल Desi ilaj में आपका स्वागत है। खर्राटों की समस्या एक गंभीर समस्या, अपने आप में एक गंभीर समस्या है। जब आप खर्राटे लेते हैं ना, तो दूसरे लोग तो परेशान होते ही होते हैं, साथ में क्या होता है कि जब आप सांस ले रहे होते तो आपकी हेल्थ और ज़्यादा और ज़्यादा और ज़्यादा बिगड़ती चली जाती है। कहने का मीनिंग ये है, आपको सांस नहीं आ रही है तो आपने मुंह से सांस लिया, आपको खर्राटे आ रहे हैं, इससे आपकी सांस जो लेने का प्रोसीजर होता है वो और ज़्यादा ख़राब हो जाता है। फिर जो सांस आप ले रहे हो वो किस तरीके से अंदर जा रही है, क्या-क्या चेंजेस आपकी बॉडी में ला रहे हैं, उससे कई सारी बीमारियां आपको होनी शुरू हो जाती हैं। जैसे मैं बात करूं कि इससे कैंसर तक की प्रॉब्लम हो सकती है लॉन्ग टर्म में, अगर आप खर्राटे लेते हैं, मुंह से सांस लेते हैं। अस्थमा ये सब तो होता ही होता है, जैसे डायबिटीज़ हो जाती है, अस्थमा की समस्या होने लगती है, या फिर जैसे हाई बीपी रहना, इस तरह की समस्या, कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा बढ़ जाना और बेचैनी रहना, ग्लूकोमा हो जाना, इस तरह की बहुत सारी ऐसी समस्याएं हैं। मैं कितनी आपको गिनवाऊं तो बहुत लंबी लिस्ट बन जाएगी। तो ये होता है हमारा ब्रीदिंग पैटर्न जो ख़राब हो जाता है। वो कब ख़राब होता है? जब हम खर्राटे ले रहे होते हैं। तो ये समस्या एक गंभीर समस्या है, इसको नॉर्मल नहीं लेना चाहिए। अब मैं आपको बात करूंगी कि नाक से अगर आपको सही सांस नहीं आ रही तो किस तरीके से सांस लेना है। फिर वो ट्रिक आपको बताने वाली हूँ जिससे आपकी नॉर्मल ब्रीदिंग हो सके, जो सांस है आपकी नाक से चल सके। अब वैसे तो बहुत सारे कारण होते हैं, मैं दो तीन कारणों के बारे में आपको बताती हूँ कि नाक से जब आप सांस लेते हैं तो क्यों नहीं आपकी सांस नॉर्मल हो पाती। देखो, कई बार क्या होता है, जैसे हम बहुत ज़्यादा ऐसी चीज़ें खाने लगते हैं जो इन्फ्लामेशन बढ़ा देती है, उससे हमारी नाक बंद हो जाती है।
तो नाक बंद होने की वजह से नाक से प्रॉपर सांस नहीं आता, लोग क्या करते हैं, मुंह से सांस लेने लगते हैं। मुंह से सांस लेते हैं, मुंह से सांस लेने से क्या होता है कि ये जो जबड़ा, जब बार बार आप मुंह से सांस ले रहे हैं, खाना पीना आप सही कर नहीं रहे हो, डेली ऐसी चीज़ें खा रहे हो जो कि इन्फ्लामेशन बढ़ा रही है, तो नाक से प्रॉपर सांस नहीं आ रहा है, उस पर आप ध्यान नहीं दे रहे हैं, तो आपका जो जबड़ा होता है ये पीछे की तरफ जाना शुरू हो जाता है। जब आप मुंह खोल के ऐसे लेटे रहते हो तो सांस जब नॉर्मल सो रहे हैं तो आपको पता नहीं है कि आपका जबड़ा कहाँ, तो ये पीछे की तरफ पुश होना शुरू हो जाता है जब इस तरीके से आप सांस लेते रहते हो। अब आपकी जीभ है वो हल्की सी स्वेल हो जाती है, हल्की सी मोटी हो जाती है। इससे क्या होता है, जो यहाँ का रास्ता है मतलब कि हवा जाने का, तो वो थोड़ा सा कंजस्टेड होता है, थोड़ा सा कम हो जाता है, जिससे ये आपका वोकल कॉर्ड है तो सांस यहाँ से लग के जाती है और आपको खर्राटे लेने की आवाज़ आती है, जैसे इस तरह की आवाज़ आने लगती है। यानी आपके जबड़े के पीछे जो मुंह होता है वहां से वो सांस लग के जाएगी और आपको खर्राटे जैसी आवाज़ आती है। अब मुंह का जो काम क्या होता है, चबाने का, मतलब खाने को अच्छी तरीके से चबाया, उसमें लार मिक्स किया और वो अंदर चला जाता है, ये काम है। नाक का काम क्या है, सांस लेने का काम है। अब अगर मैं आपको बोलूं कि आपको नाक से खाना है, मुंह से सांस लेना है, तो क्या होगा? नाक से क्या आप खा पाओगे? अगर नाक में आपने कोई बाइट डाल भी दी, छींके आएंगी, इन्फ्लामेशन हो जाएगी और पता नहीं कितनी तरह की प्रॉब्लम आपके सामने आ जाएगी। लेकिन आप एक चीज़ गड़बड़ कर रहे हो कि नाक से सांस लेना तो आप मुंह से ले रहे हो, तो ये गड़बड़ नहीं है और क्या है? आप जो प्रकृति का नियम है उसका उल्लंघन कर रहे हो। अब नाक से जब हम सांस लेते हैं तो वो क्यों अच्छी होती है और नाक से सांस लेने से क्या इफेक्ट बॉडी के ऊपर आता है? अब मुंह से सांस लिया, एक तो बिना छनी हवा मुंह के अंदर चली जाती है और जैसे कि मैंने बताया खर्राटे आते हैं, और डायरेक्ट मुंह से सांस लोगे तो ब्रीदिंग पैटर्न गड़बड़ होता है। नाक से सांस लेने से क्या होता है, हमारे नाक के अंदर एक एंजाइम होता है जो क्या करता है, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन को मिक्स करके नाइट्रिक ऑक्साइड बनाता है। नाइट्रिक ऑक्साइड एक वैसोडिलेटर की तरह काम करता है, यानी हमारे ब्लड वेसल को थोड़ा सा ओपन कर देता है, ब्लड का सर्कुलेशन ठीक होता है हमारी बॉडी में। और दूसरी बात, ऑक्सीजन की आपूर्ति हो पाती है, अच्छे से ऑक्सीजन पूरी बॉडी में फैल पाती है, जिससे इन्फ्लामेशन कम होती है। तो इसीलिए नाक से सांस लेना जरूरी है। अब कुछ लोग क्या करते हैं कि नाक बंद हो गया, उस पर काम नहीं कर रहे, यानी आपने क्या खाया, बहुत ज़्यादा खट्टा तो नहीं खाया, बहुत ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट वाली चीज़ें तो नहीं खा रहे, बहुत ज़्यादा चीनी तो नहीं खा रहे, बहुत ज़्यादा दूध का सेवन तो नहीं कर रहे, ऐसी चीज़ें जो आपका कफ बढ़ा रही है, सबसे पहले तो वो कम करना है आपने। क्लीन चीज़ें खानी है, फाइबर वाली चीज़ें खानी है, जैसे कि फ्रेश वेजिटेबल हो गए, फ्रेश फ्रूट हो गए, इस तरह की चीज़ें अपने जो खाना है उसमें शामिल करिए। कच्चा भोजन खाने की कोशिश करिए, यानी आधा भोजन कच्चा होना चाहिए आपके खाने में, आधा भोजन पक्का होना चाहिए। ये तो हो गई खाने पीने की। और सोने से पहले कम से कम तीन घंटा पहले अच्छे से भोजन कर ले, उसके बाद थोड़ी बहुत वॉकिंग करे और कुछ ब्रीदिंग एक्सरसाइज आपको ज़रूर करनी चाहिए अगर आपका नाक बंद रहता है, जैसे अनुलोम विलोम, कपाल भाती और भस्त्रिका प्राणायाम। तो मैं वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दूंगी, आप वहां पे चेक कर लेना कि आप ब्रीदिंग एक्सरसाइज किस तरीके से कर सकते हैं कि जिससे आपका नाक खुला रहे। अब एक छोटी सी चीज़ जो बहुत आपकी हेल्प करेगी नाक से सांस लेने में, आपको क्या करना है, बादाम का ऑयल लेना है और अपनी उंगली की हेल्प से, जैसे हथेली पर आपने बादाम का ऑयल रखा और उंगली में लगाया और आपकी जो नाक है दोनों साइड आपने ऐसे रब करके लगा दिया और आराम से सो जाइए रात। ऐसे नहीं कर सकते तो एक एक बूंद अपनी नाक में डाल लीजिए। ये भी एक वैसोडिलेटर का काम करता है, यानी आपके जो नेज़ल एरिया है उसको खोलने का काम करता है। अगर नाक बंद भी हो जाती है, बार बार इन्फ्लामेशन हो रही है, तो ये एक तरीके से काम करता है कि आपका जो एयर पासवे होता है, यानी वहाँ पे इन्फ्लामेशन हो रही है, सांस जो है वहाँ से रगड़ के जाती है, तो आपको सांस लेने में दिक्कत आती है, तो वो प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी अगर इस तरीके से ऑयल आप अपनी नाक में लगाते हैं। वो इन्फ्लामेशन एकदम कम हो जाए, खुल के सांस आपके अंदर जाएगी। अब आपको क्या करना है, ये काम आपने कर लिया, छोटी-छोटी चीज़ें थोड़ी सी चेंज में लाए, ब्रीदिंग एक्सरसाइज भी करनी शुरू कर दी। अब आते हैं इस टेक्निक पे कि भाई सेलो टेप का क्या करना है अगर snoring आ रही है तो। ये तो सेलो टेप है, मेरे पास ये है, लेकिन ये थोड़ी चिपकती है, कहीं आपको दिक्कत पैदा ना कर दे, तो आप जो सर्जिकल टेप होती है वो यूज़ कर सकते हैं, वो स्किन के लिए अच्छी होती है। अब करना क्या है वो बता देती हूँ जल्दी से। अब आपको एक टुकड़ा लेना है, किसी भी टेप का एक टुकड़ा लेना है रात को सोने से पहले, और इस तरीके से आप कट कर लीजिए। आप कट करने के बाद ऐसे होठों को पकड़िए और इस तरीके से लगा दीजिए। जब आप सोने जा रहे हैं अच्छे से ऐसे बंद कर लीजिए और आराम से बाईं करवट सो जाइए। अब चलो इसको हटा के बोलती हूँ। ऐसे आपने लगा दिया, ऐसे नहीं लगाना है, बिल्कुल सील बंद नहीं करना है, यहाँ तक नहीं लगाना है, ऐसे नहीं चिपकाना है, बिल्कुल होठों को ऐसे नहीं कि सील बंद कर दिया हो, ऐसे नहीं, थोड़ा सा बस, यानी इस तरीके से। इससे क्या होगा कि हम एक तरीके से आदत डाल रहे हैं नाक से सांस लेने की। कुछ लोगों की आदत ही ऐसी बन जाती है कि उनका मुंह खुल जाता है, नाक से भी सांस आ रही है लेकिन मुंह खोलने की आदत हो गई है, ऐसे खोल सोते हैं, तो वो उनकी हैबिट बनती चल जाती है। ये एक तरीके से हमारे मसल्स हैं, नाक के मसल्स हैं, मुंह के मसल्स हैं, उन्हें आदत डालना कि आपको नाक से सांस लेना है चाहे कुछ हो जाए। अब आप क्या करेंगे, टेप लगा के आप बाएं करवट सोएंगे, सीधा नहीं सोएंगे। जब सीधा सोते हैं तब आपका मुंह हमेशा खुल जाता है, आपको पता नहीं चलता आप मुंह से सांस ले रहे हैं। बाएं करवट सो जाइए, आपके जबड़ों को रिलैक्स भी मिलेगा और साथ में आप इस तरीके से सोते हैं तो आपका मुंह नहीं खुल पाएगा। मतलब मुंह खुलने के लिए आपको किसी उसकी ज़रूरत नहीं पड़ती, वो ऑटोमेटिक खुल जाता है। आप जब टेप लगा ली हल्की सी तो आप सो गए, थोड़ा सा इरिटेशन होगा कि हाई ये क्या चिपक रहा है, वो एक दो दिन होगा, लेकिन आपका मुंह नहीं खुल पाएगा, यानी नाक से सांस आप ले रहे होंगे। नाक से सांस जैसे लेना शुरू करते हैं, आपका जो यहाँ का रास्ता है वो साफ होना, क्लियर होना शुरू हो जाता है। अब आपकी सांस नॉर्मल चलनी शुरू हो गई। अब आपको कोई दिक्कत परेशानी जो भी बॉडी में इन्फ्लामेशन चल रही है वो धीरे धीरे इनहेल होनी शुरू हो जाएगी। अब इसका क्या करना है, इसका भाई आपको ऐसा नहीं कि हमेशा ज़िंदगी में इसका यूज़ करना है। जैसे जैसे आपकी आदत बनती जाती है, तीस दिन आपने यूज़ किया या ज़्यादा ज़्यादा दो महीने यूज़ कर लिया, उसके बाद जैसे ही आपकी हैबिट हो गई, नाक से अच्छी सांस आप ले रहे हो, snoring तो आपके आप देखोगे पंद्रह बीस दिन में आपके पास वाले आपको बता देंगे कि बहुत ज़्यादा आपके snoring कम हो गए हैं, किसी के तो बिल्कुल ही चले जाते हैं। तो ये प्रॉब्लम तो ठीक हो ही जाएगी, लेकिन इसको आदत नहीं बनाना है। एक दो महीने के बाद इसको बंद कर देना है और अच्छे से मुंह बंद करके सोना है। और इसके लिए एक छोटी सी एक्सरसाइज भी आपको बता देती हूँ। सबसे पहले आपको इस तरीके से जीभ निकालनी है, ऐसे कम से कम ये थर्टी सेकेंड के लिए आपने करना है। और एक इसी से रिलेटेड अपनी जीभ को अपने ऊपर वाले दांतों के पीछे ऐसे लगाना है और अंदर निगलना है कुछ इस तरीके से, चार से पांच बार, जितनी बार भी आप कर सको, दिन में एक बार जरूर कर लेना। आपके ये मसल्स भी स्ट्रांग हो जाएंगे और सांस आपको अच्छे से आनी शुरू हो जाएगी। तो उम्मीद है ये वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी, और अगर पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर करना, और जिनको भी खर्राटे आते हैं आपके रिश्तेदार को, आपके फैमिली मेंबर को, उनसे जरूर शेयर करना ये वीडियो। और अगर पसंद आई होगी तो लाइक जरूर करना। अगर आप मेरे चैनल पे नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।